तो यहाँ पे हम लोग number line पे Irrational number को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो मान लो ये कोई नंबर है एन, रूट एन, क्योंकि Irrational number रूट के अंदर रहेगा। रूट एन कोई नंबर है, इसको number line पर रिप्रेजेंट करना है, और एन कोई पॉजिटिव इंटीजर्स है, क्योंकि रूट के अंदर निगेटिव इंटीजर्स तो हो नहीं सकते। तो इसको अगर रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे, चलिए देखते हैं। ओके, तो एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, लोकेट या रिप्रेजेंट भी लिख सकते हैं, locate root two on the number line. ठीक है, ये बात है। तो यहाँ पे अगर टू की बात करते हैं तो टू क्या होगा, two equal to one plus one ले सकते हैं। टू इक्वल टू क्या लेंगे, one plus one, one plus one equal to two. Clear है, कोई डाउट? तो one plus one equal to two. तो सबसे पहले वन लेंगे, ठीक है। अगर आपको दिखाने के लिए मैं थोड़ा बड़ा ले लेता हूं तो इस तरफ से हम ले लेते हैं वन, ठीक है। मान लीजिए ये नंबर से ये एक लाइन हो गया, क्लियर है। इ-, इस तरफ अगर हम जाते हैं माइनस इन्फिनिटिव, और एक तरफ इधर ये जा रहा है, इधर ये जा रहा है, हमें रिप्रेजेंट करना है। तो मान लेते हैं यहाँ पे बीच में जीरो, तो ये क्या है, जीरो, क्लियर है, ओके। तो यहाँ से हम लेते हैं अपना वन ले लीजिए, यहाँ से यहाँ तक हमने वन ले लिया। लाइन बड़ा इसलिए ले रहे हैं क्योंकि वन यूनिट है, ताकि आपको अच्छी तरह से नजर आ सके। वन टू, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, ओके। तो यहाँ पे चीज़ें आ गई वन टू, इधर ये हो गया माइनस, ठीक है। तो number line पर रिप्रेजेंट करना है, किसको रिप्रेजेंट करना है, रूट टू को। तो रूट टू का वैल्यू टू से तो कम होता है लेकिन वन से ज्यादा होता है, होता है कि नहीं? तो वन प्लस वन टू हम आता है। तो यहाँ पर अगर वन लिए हैं तो 90 डिग्री लेंगे और 90 डिग्री से क्या करेंगे, एक और वन निकाल लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 90 डिग्री मेजर कर लेते हैं विथ हेल्प ऑफ प्रोटेक्टर्स। देखिए ये हो गया 90 डिग्री, एकदम परफेक्ट है। 90 डिग्री यहाँ पे आ रहा है।
चलिए इसको हम मिलाते हैं। आप चाहे तो कंपास से भी बना सकते हैं, कोई वो नहीं। ये हो गया 90 डिग्री। ओके, तो 90 डिग्री ये अगर हो गया, मान लेते हैं वन हमने लिया था तो वन इधर से भी ले लेंगे, क्लियर है। तो यहाँ से भी मेजर कीजिए वन, कहाँ रहे, यहाँ रहे, क्लियर है। इस पॉइंट को अगर हम ज्वाइन करते हैं, ज्वाइन कर दिए। अब देखिए क्या आया हमारे पास, जो वैल्यूज है यहां से यहां तक क्या आया, वन आया, कोई डाउट है। और जो यहां से वैल्यूज है और यहां तक, ये भी वन आया, नो डाउट। ये वन यूनिट, ये भी वन यूनिट। तो पाइथागोरस थ्योरम अगर हम लगाते हैं, by the way Pythagoras theorem लगाते हैं, वन का स्क्वायर वन प्लस वन का स्क्वायर वन, मान लीजिए इसको एक कोई नाम दे देते हैं, ठीक है, ए बी सी। तो क्या होता है, A C equal to A B square plus B C square होगा, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, क्लियर है। तो यहां पे जो रिजल्ट हमारे पास आया one plus one root over two, तो ए सी इक्वल टू ये क्या है, रूट ओवर टू। इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं कहीं पर भी, ठीक है। अगर आप चाहें तो यहां पर भी रिप्रेजेंट कर देंगे, क्योंकि इसका जो डिस्टेंस है यहां से लेकर और यहां तक का डिस्टेंस कितना है, रूट टू है। अगर रूट टू को लाइन पे रिप्रेजेंट करना है तो आप देख लीजिए कहाँ आ रहा है, यहाँ आ रहा है, यानी यहाँ से और यहाँ के बीच जो डिस्टेंस है वो कितना है, रूट टू। तो एक वन के बाद ये रूट टू रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर चाहे तो आपको रिप्रेजेंट करना है तो अलग एक लाइन लीजिए, वहां पे रूट टू रिप्रेजेंट कर दीजिए, ऐसा भी कर सकते हैं। तो चलिए लेते हैं, एक लाइन ले लेते हैं। ओके, मान लीजिए जीरो नेगेटिव ठीक है। अब यहाँ पे हमने लाइनिंग लेना शुरू किया, वन टू, ठीक है, वन टू। हमें पता है कि ये डिस्टेंस कितना है, यहाँ से वापस मेजर किए इतना है और इसी को रिप्रेजेंट कर देंगे number line. हो गया, ये हो गया रूट टू, इजीली रिप्रेजेंट हो गया। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस आप कर सकते हैं एज ए विश। तो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस पे आते हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस अपन करेंगे। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, locate root five on number line. Root five को लोकेट करना है, ठीक है। तो अपन दो तरह से कर सकते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि जो हमारे पास नंबर्स हैं वो कौन से है, फाइव है। तो फाइव फोर प्लस वन, आखिर थ्री प्लस टू क्यों नहीं लिए, फोर प्लस वन ही आप बोल सकते हैं कि फाइव जो है इसको आप फोर प्लस वन लेने के बजाय थ्री प्लस टू भी ले सकते थे। क्लियर है? लेकिन हम इसलिए नहीं लेते, हम ऑब्जर्व करते हैं कि अगर रूट फाइव आना है, ठीक है, रूट फोर यानी टू, वन का रूट वन, जिसका रूट प्रॉपर निकल जाए हम वही लेंगे, ठीक है, जिसका रूट प्रॉपर निकल जाए, ताकि जो रियल नंबर है उसको तो आसानी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं लाइन पे, सॉरी जो रेशनल नंबर है, जो भी नेचुरल नंबर है, इंटीजर्स जो है वो आसानी से रिप्रेजेंट कर पाते हैं लाइन पे, है कि नहीं, उसके लिए कोई टेंशन नहीं है, आप काउंट करके रिप्रेजेंट कर लीजिए। तो इसीलिए हम ऐसे नंबर लेंगे जिसका स्क्वायर रूट प्रॉपर होता हो, ठीक है। तो रूट फाइव को अगर रिप्रेजेंट करना है तो ये ले लिए, ओके। तो अगर ये ले लिए तो क्या करेंगे आप बाय द वे, तो इसको भी उसी तरह से सॉल्व करेंगे। तो उसी तरह से सॉल्व करेंगे तो ये वापस वही काम करेंगे जो हम पहले कर रहे हैं, है ना। तो वापस क्या करेंगे, हम एक लाइन लेंगे, ठीक है, ओके, एक लाइन लिए, वापस जीरो शुरू किए, वापस से वही कर रहे हैं, वन टू, इधर पॉजिटिव ले लिए, वन टू, इधर निगेटिव ले लिए, एक और ले लो अगर इधर, ठीक है।
One two three minus one minus two. Clear है रिप्रेजेंट करने के लिए? तो अपन क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम करेंगे क्या कि फोर का जो रूट होगा वो क्या होगा, टू होगा, और वन का रूट क्या होगा, वन होगा, होगा कि नहीं? तो पहले हम टू यूनिट्स लेते हैं, यानी यहाँ, और यहाँ के बाद हम वापस वही करते हैं, नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाते हैं। क्लियर है? बिल्कुल नाइन्टी आ गया। इसको ज्वाइन करेंगे। ओके, ज्वाइन करने के बाद अपन टू दूसरा यूनिट क्या लिए थे, वन लिए थे, तो वन मेजर कर लो, कहीं से भी वन मेजर कर लेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ रहे, ठीक है। अब इसको ज्वाइन करेंगे। ओके, हमें पता है कि ये कितना यूनिट है, टू यूनिट है यहाँ से यहाँ तक, और ये कितना यूनिट है, ऊपर वाला वन यूनिट है। टू वन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, वापस वही काम करते हैं, यहाँ पे अगर पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं तो क्या होगा, four plus one root over five, क्या है, रूट ओवर फाइव। तो यहाँ से हमें मिल गया ये रूट ओवर फाइव है, ठीक है। ये कितना है, रूट ओवर फाइव। अगर इसको हम चाहे तो यहाँ पर भी रिप्रेजेंट करते, रूट ओवर फाइव टू से ज्यादा होगा, होगा कि नहीं होगा, क्लियर है, लेकिन थ्री से कम होगा। तो यहाँ पे रूट ओवर फाइव दिखा दीजिए। अगर चाहे तो इसी लाइन पर रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ से काउंट करें और यहाँ पे दिखा दीजिए रूट ओवर फाइव, यानी टू और थ्री के बीच में यहाँ पे रूट ओवर क्या रहे, फाइव आ रहा है। कोई कोई क्या करता है तो यहाँ से इस तरह से भी डॉटेड लाइन से शो कर देता है।
क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ये तो वही, चलो जिसका हो रहा है वो ठीक है, और बाय द वे जो नहीं हो पाएगा, सपोज दे बहुत सारे ऐसे हैं जैसे रूट थ्री हो गया, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, रूट थ्री हो गया, रूट सेवन हो गया, रूट थ्री क्या है, टू प्लस वन लेंगे तो टू का तो प्रॉपर स्क्वायर रूट नहीं हो रहा है, हो रहा है। अगर मान लेते हैं सिक्स लेते हैं तो फोर प्लस टू ले सकते हैं, फाइव प्लस वन ले सकते हैं, फोर का तो प्रॉपर स्क्वायर रूट हो रहा है लेकिन टू का कहाँ हो रहा है। तो ऐसे जब रूट्स में आते हैं उसके लिए क्या करते हैं, बाय द वे क्लियर है, तो उसको हम यहीं से फर्स्ट वाले क्वेश्चन से डील करेंगे। ध्यान से देखिए कैसे करते हैं। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे अपन लिख लेते हैं क्वेश्चंस को, ठीक है, लेकिन उसको वापस करेंगे। चलिए देखते हैं, root three, root six, root seven और number line लोकेट करना है, root three, root six, root seven, इस तरह के नंबर्स को। तो अगर आप बात करते हैं इनसे तो रूट थ्री यानी टी टू प्लस वन ले सकते हैं, लेकिन टू का तो स्क्वायर रूट होगा ही नहीं, बात सही है, नहीं होगा कहीं, तो नहीं होगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हमें रूट टू फाइंड कर लेंगे। हमें रूट टू फाइंड है कि ये क्या है, रूट टू है। हमें क्या फाइंड करना है, रूट थ्री, तो root two plus one root three, ठीक है। रूट टू अगर करते हैं, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, टू आएगा, वन का square one, two plus one three, root three हो जाएगा। तो इस तरह से सोचते हैं। अगर नहीं समझ में आया होगा तो ध्यान से फिर से वापस देख लो करते क्या है हम। अगर रूट थ्री निकालना है, नहीं आ रहा है, चलो रूट थ्री निकालना है, ठीक है, root three equal to root two whole square plus one whole square कर सकते हैं, क्या आएगा, two plus one root three आएगा कि नहीं आएगा? क्लियर है, कोई डाउट? आई थिंक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से हम निकालेंगे रूट थ्री। तो कैसे आइए देखते हैं। पहले तो हम यहाँ से हमें पता है रूट टू ये है, ये रूट टू है, और यहाँ पे वापस हम 90 डिग्री का एंगल लेंगे, ठीक है। मेजर कीजिए, बिल्कुल परफेक्ट 90 हो गया। देखिए यहाँ आ रहा है, इसको हमने लोकेट कर दिया, ज्वाइन करते हैं, हो गया, क्लियर है? तो ये एंगल 90 हो गया, ये एंगल क्या हो गया, 90 हो गया कि नहीं हो गया? अब ये रूट टू है और यहां से हम वन ले लेते हैं, यहां से क्या ले लेते हैं, वन। अगर ज्वाइन करेंगे तो क्या आएगा, देखो क्लियर हो गया। तो यहां पे इसका जो बेस है रूट टू है और ये क्या है, वन है, तो रूट टू का होल स्क्वायर क्या होगा, टू, और वन का होल स्क्वायर वन। यहाँ पे जो हमने किया तो ये जो रिजल्ट आया वो कितना हो गया, रूट थ्री। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। इसको रिप्रेजेंट करना है तो इसको मेजर कर लो, मेजर कर लिए यहाँ तक और इसको रिप्रेजेंट कर दो number line पे। रूट थ्री भी वन और टू के बीच में ही आएगा, ये हो गया रूट थ्री। क्लियर है? अगर इस पे रिप्रेजेंट करना है number line पे तो यहाँ से लो, ऐसे रिप्रेजेंट कर दो, रूट थ्री यहाँ आ गया। क्लियर? अब उसी तरह मान लो रूट फाइव तो हमने रिप्रेजेंट किया हुआ है, फोर का तो टू हो ही जाएगा, फाइव रिप्रेजेंट किया है, सिक्स रिप्रेजेंट करना है, तो सिक्स रिप्रेजेंट करना है रूट फाइव और प्लस वन, ठीक है ना, सिक्स आ जाएगा। तो वही यही चीज वापस करेंगे हम, यहाँ पे वापस 90 डिग्री का एंगल लेंगे, देखिए मेजरमेंट कीजिए 90, ओके, हमने यहाँ इसको ज्वाइन करते हैं, क्लियर है। और वापस मेजर करते हैं वन, यहाँ से हमने मेजर कर लिया वन, हो गया, क्लियर हो। तो देखने वाली बात ये है कि ये रूट फाइव है और ये कितना है, वन है, इन दोनों को जो लाइन ज्वाइन करेगा लाइक दिस, ठीक है, तो ये कितना हो गया, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव और वन का स्क्वायर वन, यानी रूट सिक्स। क्लियर है? तो इसको अगर रिप्रेजेंट करना है सिक्स तो थ्री रूट सिक्स थ्री से तो कम होगा, होगा कि नहीं, थ्री का स्क्वायर नाइन, रूट सिक्स का स्क्वायर सिक्स ही हो गया, तो यहाँ ले रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यहाँ पर लो टू और थ्री के बीच में आ गया, ये रूट फाइव था, ये रूट सिक्स हो गया, ठीक है। इस पे रिप्रेजेंट करना है तो यहाँ से लो ऐसे कट कर दो, लो रूट थ्री भी हो गया, रूट सिक्स भी हो गया, क्लियर है ना, चलता जाएगा। सेवन करना है बाय द वे, तो रूट सिक्स प्लस वन, फिर नाइन्टी डिग्री का एंगल लो, फिर ज्वाइन करो, हो गया रूट सेवन। तो ये तो बात हुई ऐसे नंबर्स के जो छोटे हों, मान लो टू थ्री फाइव सिक्स कर लेंगे। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि पॉइंट्स में आ जाएंगे, फाइव पॉइंट सिक्स को रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करेंगे, रूट ओवर फाइव पॉइंट सिक्स को रिप्रेजेंट कीजिए। तो इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे, समझ में आ रही बात है। या फिर दे दिया आपको ट्वेंटी थ्री, ठीक है, तो बार-बार तो करते नहीं जाएंगे। ट्वेंटी थ्री उससे पहला जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है, फोर होता है, सिक्सटीन, ठीक है। और सिक्सटीन के बाद अगर आप निकालेंगे तो सोचिए सिक्सटीन प्लस सेवन ट्वेंटी थ्री, तो सिक्सटीन प्लस सेवन यानी सेवन टाइम्स आपको करना पड़ेगा, तब को sixteen root seventeen root eighteen root nineteen. तो अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम्स आए जो इतनी लेंदी टाइप से हो तो उसके लिए क्या करेंगे, ठीक है। तो चलिए आते हैं पॉइंट पे। देखिए किसी भी नंबर को, किसी भी रियल नंबर को अगर number line पर रिप्रेजेंट करते हैं तो ये मेथड काम आता है, ठीक है, कुछ भी हो। तो सबसे पहले हम मान लेते हैं रूट एक्स को रिप्रेजेंट करना है ऑन number line, ठीक है। किसको रिप्रेजेंट करना है, सपोज कर लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पे रूट एक्स को रिप्रेजेंट करना है number line पे, किसको, रूट एक्स को। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्स को पॉजिटिव मान लेंगे, उससे बात क्या करते हैं कि एक लाइन ड्रॉ करेंगे ए से, ठीक है, बी तक। एक लाइन ड्रॉ करेंगे ए से बी तक, ठीक है। पहला स्टेप यही लेंगे कि ए से बी तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे और उस लाइन ड्रॉ करने के बाद देखिए एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं मैं, ए से बी तक एक लाइन ड्रॉ किया, ठीक है, क्लियर है ना। तो एक लाइन ड्रॉ किया फ्रॉम ए, ठीक है। आपके पास रूट एक्स दिया हुआ है तो एक्स का डिस्टेंस कितना है, मान लेते हैं x equal to A B, A से बी का जो डिस्टेंस है वो ए, ठीक है। तो ए बी यहां से मेजर करते हैं और हमने देखा कि चलो इतना है, यहां तक हमने बी मान लिया, कुछ भी दिया हो। तो ये जो ए से बी का डिस्टेंस है वो क्या है, एक्स है। ए से बी का डिस्टेंस जो है वो एक्स।
तो ये भी हमने एक लाइन लिया जिसका जो कितना है एक्स है, जो भी रूट के अंदर रहता है उतना ही ले लेते हैं, हम एक्स ले लिए, ठीक है। चलो ये कितना है एक्स हो गया, क्लियर है। उसके बाद क्या करते हैं नेक्स्ट स्टेप में कि from point B mark a distance of 1 unit and mark the new point at C. तो बी से 1 यूनिट बढ़ा देते हैं और सी तक उसको पहुंचा देते हैं, ठीक है, कि जितना भी रहा हो ये इससे मतलब जितना है उससे 1 यूनिट बढ़ा देते हैं। तो बड़ा बनाने के लिए हमने 1 यूनिट बड़ा ले लेते हैं, चलो ये 1 यूनिट ले लिए हमने यहाँ। तो ये जो पॉइंट हो गया ये कौन सा पॉइंट हो गया, सी पॉइंट हो गया, क्लियर है। तो नेक्स्ट स्टेप पे क्या करते हैं, इसको हम लोग बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है। Find the mid point of AC. तो सबसे पहले हम एसी का मिड पॉइंट चेकआउट करेंगे। तो मिड पॉइंट किसी भी लाइन को अगर मिड पॉइंट चाहिए उसको बाइसेक्ट करना पड़ेगा, हाफ हाफ डिवाइड करेंगे तो अपने आप हो जाएगा। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, हाफ से ज्यादा लेंगे और कट करेंगे, ठीक है। इधर से भी हाफ से ज्यादा लिए सेम, और इसको भी कट किए, ठीक है, जो भी रहा। अभी तो कटा नहीं है, ये कट गया जहाँ, और जहां पर भी ये कट कर रहा है देखिए ये हो गया मिड पॉइंट, बेस पॉइंट। तो ये एसी का क्या है, मिड पॉइंट है, इसको ओ मान लेते हैं। चलिए अब यहां से हम क्या करते हैं, एक सेमी सर्कल ड्रॉ करते हैं, ठीक है, या पूरी तरह से सर्कल भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई वो नहीं है, सेमी सर्कल ड्रॉ करते हैं। तो मेजरमेंट करते हैं, यहाँ से इसको मेजर किए, ये सेंटर मान लेते हैं ओ को, और ओ को सेंटर मानने के बाद हम एक सर्कल ड्रॉ किए यहाँ से, जो भी रहा, ठीक है, इस सेमी सर्कल, इस सेमी सर्कल ड्रॉ किए। अब सेमी सर्कल ड्रॉ करने के बाद, ठीक है, हम क्या करते हैं, नेक्स्ट स्टेप में आते हैं कि जहां पे बी है, सही, ठीक है, वहां पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे हम, वहां पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन अगर ड्रॉ करते हैं इस तरह से, तो हमें तो ये पता नहीं है कि परपेंडिकुलर है, इसलिए करेक्टली बनाने के लिए हम वापस प्रोटेक्टर का यूज करेंगे और 90 डिग्री के एंगल देखेंगे। देखिए एकदम बिल्कुल ठीक है, ओके परफेक्ट। तो यहाँ पे हम एक मार्क किए और इसको ज्वाइन कर दिए, ठीक है, जिस पॉइंट पे वो सर्कल को कट कर रहा है वो पॉइंट क्या हुआ, डी। ठीक है, जो बी डी का वैल्यू हुआ ना वो x जो हमें रिप्रेजेंट करना था रूट एक्स आ गया। क्लियर है, कितना आ गया, रूट एक्स। अब इस रूट एक्स को हम मेजर करेंगे, ठीक है, देखो यहाँ हम ले मेजर किए और इसको हम रिप्रेजेंट कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या हो गया, रूट एक्स। इसको अलग number line पर भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, समझ में आई बात है। तो यहाँ पे ड्रॉ एक लाइन लेंगे और इस पर भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं ऐसे, ठीक है। ये जीरो लीजिए और जीरो के बाद अपना रिप्रेजेंट करना है, तो मेजर किए भी किए हैं, इसको रिप्रेजेंट कर दीजिए। तो ये जो वैल्यूज है जितना भी रूट एक्स आएगा, ठीक है। तो इसी तरह का एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, मान लेते हैं रूट नाइन पॉइंट सेवन या नाइन पॉइंट थ्री इस तरह का एग्जाम्पल लेते हैं, पॉइंट्स वाला, ठीक है। तो क्वेश्चंस लिखिए, लिखते हैं कि locate root over nine point seven on the number line. Clear है बिल्कुल। तो 9.7 को रिप्रेजेंट करना है तो उसी स्टेप को फॉलो करेंगे। सबसे पहले 9.7 चेकआउट करेंगे, ठीक है। ये हो गया 9.7, हमने करेक्टली मेजर किया है, ठीक है। तो 9.7 लिए ए, ये हो गया बी 9.7। इसके बाद हम एक और ज़्यादा लेंगे, क्या करते हैं हम एक यूनिट बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो एक यूनिट हमने बढ़ा दिया, तो ये जो पॉइंट हो गया ये क्या हो गया, एसी, ये 1 यूनिट है। टोटल कितना हो गया 10.7। अब इसको हम क्या करेंगे, बाइसेक्ट करते हैं, तो हाफ से ज़्यादा लीजिए यहाँ से, ठीक है।
ओके, ये पॉइंट जीरो हमने बाइसेक्ट किया पूरी तरह से। अब यहाँ से मेजरमेंट करके आप सर्कल बनाइए, ठीक है। हमने सेमी सर्कल ले लिया एक। और यहाँ पे सिंपल सी बात है, जो बी पॉइंट्स है, ये है बी पॉइंट्स, यहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन लेंगे जो ये रहा। अब इस लाइन को ज्वाइन करेंगे इससे, कट किया डी के ऊपर, तो जो ये बी डी हुआ वो रूट ओवर नाइन पॉइंट सेवन हो गया। तो इसको रिप्रेजेंट करना है तो आप कर दीजिए, यहाँ पर एक लाइन लीजिए, इसको 9.7 रिप्रेजेंट कर दीजिए, या यहाँ से भी आगे कर सकते हैं, आपकी मर्जी। अगर आप चाहें तो यहाँ से भी आगे कर सकते हैं, ठीक है। ये मान लेते हैं ये पॉइंट, तो ये हो गया 9.7 रूट ओवर। अगर इधर करना है तो यहाँ से भी ले लेती है जीरो, ठीक है। और यहाँ से मेजर किए ही हैं, ये हो गया root over nine point seven. I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरह से हम Irrational Number को भी number line पर रिप्रेजेंट।